Rambhadracharya ji ने मुझे डांट भी दिया।
Abhinav Arora अपने अपमान का बदला लेने के लिए रामभद्राचार्य जी के ऊपर FIR ठोक दिया है?
इतना मूर्ख लड़का है वो।
jagadguru rambhadracharya ji ने उसके बाद मुझे अपने रूम में भी बुलाया था। हमने मथुरा पुलिस में शिकायत कर दी है, हम कोर्ट जा रही हैं।
क्या abhinav arora अपने अपमान का बदला लेने के लिए रामभद्राचार्य जी को कोर्ट में घिसेटने वाला है?
मैंने तो वृंदावन में उसको बहुत डांटा था। उसी समय पता चल जाएगा जब कोर्ट मुझे बुलाएगा।
खैर, मैं आपको पूरा मामला बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि मुझे कुछ मैसेज आए हैं जिसको आपको बताना बेहद ज़रूरी है। मैसेज ये है कि अंधभक्तों को मस्जिद के नीचे मंदिर तो दिख जाती है, लेकिन लड्डू में गाय का मूत, सुअर की चर्बी और मछली का तेल नज़र नहीं आता। खैर, बात भी सही है। एक और मैसेज है जो मैं आपको अपनी तरफ से बताना चाहता हूँ। दोस्तों, बिहार के एक सांसद हैं, बीजेपी सांसद, जिनका नाम है गिरिराज सिंह, जिन्होंने हाल ही में एक बयान दिया है कि यदि कोई भी मुस्लिम आपको एक थप्पड़ मारे तो आप सारे हिंदू मिलकर उसे सौ सौ थप्पड़ मारो। दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि गिरिराज सिंह को कोई परिवार नहीं है, यानी कोई बच्चा उच्चा है नहीं। एक लड़की है जिसने धर्म बचाने के लिए कभी भी तलवार लेकर मुसलमानों के दरवाजे पर नहीं कूदी। आजकल जो लोग धर्म बचाने का ठेका ले रखे हैं ना, आम हिंदू, उनके बच्चे जुलूस में जाते हैं, प्रसाद के नाम पर उन्हें भांग पिलाया जाता है और फिर पिलाकर उनके जुलूस को मुसलमानों के इलाकों से गुजारा जाता है। फिर वहाँ अपमानजनक गाने बजाए जाते हैं, अपशब्दों का प्रयोग किया जाता है। फिर क्या होता है, हिंदू मुस्लिम का दंगा, और फिर उन हिंदू मुस्लिम दंगों में बच्चे मारे जाते हैं। और जो लोग धर्म बचाने का ठेका दे रखे हैं, जैसे गिरिराज सिंह जैसे लोग, इनके बच्चे कभी भी धर्म बचाने के लिए तलवार लेकर नहीं उछल कूद करते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि गिरिराज सिंह जैसे लोग सिर्फ अपने राजनीतिक फायदे के लिए धर्म के नाम पर आम हिंदुओं को उकसाते हैं, क्योंकि इनको पता है कि जिस दिन हिंदू मुस्लिम होना बंद हो जाएगा, इनको वोट मिलना बंद हो जाएगा। जिस दिन हिंदू और मुसलमान एक हो जाएंगे, उस दिन इनकी राजनीतिक करियर खत्म हो जाएगी।
राधे राधे। मुझे फर्क नहीं पड़ता, मुझे फर्क नहीं पड़ता।
खैर, मैं कृष्ण का बड़ा भैया और कृष्ण मेरा छोटा भैया। मैं पढ़ता हूँ, वो सुनता है, क्योंकि वो है अनपढ़ गवैया। खैर, कृष्ण अनपढ़ होंगे तभी तो ये पढ़ता होगा और कृष्ण सुनते होंगे। दोस्तों, इसका नाम तो आप जानते ही होंगे, ऑफिशियली यार आजकल सभी जानते हैं, नाम भी जानते हैं और इसको भी, भी जानते हैं। खैर, इसका नाम है abhinav arora। आजकल इसकी वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल होती रहती है।
हाली री मोहे लागे।
एक मोटा हाथी घूमने गया।
इसी तरह कुछ दिन पहले इसकी कुछ वीडियो वायरल हो रही थी जिसमें बताया जा रहा था कि किस तरह इसके बाप ने अपने डूबे हुए व्यापार को बढ़ाने के लिए इसे धर्म के धंधे में ढकेल दिया, यानी धर्म का इस्तेमाल कर धंधा कैसे किया जाता है इसको अच्छी तरह से पढ़ा दिया। खैर वो वीडियो वायरल हो ही रही थी, तब तक इसकी एक और वीडियो वायरल होने लगी जिसमें इससे पूछा गया था कि मांस मछली को लेकर आप क्या बोलोगे जो लोग मांस मछली खाते हैं। तो इसने कहा था कि मांस मछली नहीं खाना चाहिए क्योंकि आप अपने प्रियजनों का उंगली काट कर नहीं खा सकते, यानी ये मांस मछली खाने को लेकर साफ मना कर रहा था।
अपने किसी प्रियजनों की उंगली काट करके खा सकते हैं। आप अपने प्रियजनों की उंगली काट कर आप अपने प्रियजनों की उंगली काट कर।
लेकिन इसकी एक पुरानी वीडियो वायरल हो रही है जो शायद 2019 की है, ऐसा बताया जा रहा है, जिसमें ये खुद कह रहा है कि इसकी माताजी जो है, इसकी जो मम्मी है वो चिकन नहीं खाती, लेकिन इसके लिए चिकन बनाती हैं और ये उसे नोच नोच कर कुत्तों की तरह खाता है।
मम्मी खाना बनाती है गरम गरम, खुद नॉन वेज नहीं खाती लेकिन मेरे लिए चिकन बनाती है, मेरे लिए चिकन बना, चिकन बना, चिकन बना, चिकन बना।
दोस्तों इससे तो साफ जाहिर हो गया कि ये मोटा बाबा चिकन खाता है। खैर वो वीडियो बवाल मचाई रही थी, तब तक इसकी एक और वीडियो वायरल होने लगी जिसमें रामभद्राचार्य जी इसे मूर्ख और जाहिल बता रहे थे।
इतना मूर्ख लड़का है वो।
खैर मामला ये है कि कुछ दिन पहले एक वीडियो वायरल हो रही थी जिसमें रामभद्राचार्य जी इसे भरे मंच से कुत्तों की तरह दुरदुरा कर मंच से नीचे उतार दिए थे। और फिर उसी वीडियो को लेकर जब रामभद्राचार्य जी से सवाल पूछा गया तो रामभद्राचार्य जी कहते हैं कि वह एक नंबर का मूर्ख और जाहिल बच्चा है। खैर मैं आपको बता दूं कि वो मंच वाली जो कहानी है जिसमें रामभद्राचार्य जी Abhinav Arora को डांट कर मंच से नीचे उतार रहे हैं, बताया जा रहा है कि कहानी ये है कि Abhinav Arora जो है रामभद्राचार्य जी के मंच पर गया, ठीक है, लेकिन उसे रामभद्राचार्य जी से थोड़ा दूर खड़ा किया गया, लेकिन वह बार बार रामभद्राचार्य जी के पास जा रहा था और उनसे आज्ञा लिए बगैर उनके बोलने से पहले ही यह खुद राधे राधे का जयकारा लगाने लगा। कारण यह था कि बता रहे थे कुछ लोग कि सामने इसके कोई था, चाहे इसके पिता रहे होंगे या फिर इसका कैमरामैन, जो इसको बार बार इशारा दे रहा था कि तुम जो है कि रामभद्राचार्य जी के पास जाओ ताकि तुम तुम्हें जो है अच्छा सा प्रमोट किया जा सके, अच्छे से वायरल किया जा सके। इसकी एक मतलब रील बनाने की कोशिश की जा रही थी, इसलिए ये बार बार जो है कि रामभद्राचार्य जी के पास जा रहा था। खैर हर बार की तरह हाथी की तरह उछल भी रहा था और लगा जयकारे लगाने, जिससे नाराज होकर रामभद्राचार्य जी ने इसे तुरंत मंच से नीचे उतार दिया और कह दिया कि इसके अंदर कोई भी मर्यादा नाम की चीज़ नहीं है।
राजा रामचंद्र भगवान की।
आप पर नीचे जाओ, इनको करो नीचे पहले इनको।
खैर, इसने एक वीडियो में बोला था कि मैं पढ़ता हूँ और कृष्ण सुनते हैं, यानी मैं भागवत पढ़ता हूँ और कृष्ण सुनते हैं। वैसे मैंने सुना था कि भागवत वगवत जितनी भी हैं वेद पुराण वो सारे संस्कृत में लिखे हुए और ये पढ़ने जाता है इंग्लिश मीडियम में।
फिफ्थ क्लास में पढ़ते हैं। कौन सी स्कूल में?
दिल्ली में द्वारका में है।
वह किस प्रकार का स्कूल है?
इंग्लिश मीडियम स्कूल है।
तो ये भागवत कब से पढ़ने लगा? खैर, मैं आपको FIR वाली बात जो है क्लियर कर दूं, जिसमें मैंने आपको बताया ना कि क्या इसने रामभद्राचार्य जी के ऊपर FIR कर दिया है। तो देखो, रामभद्राचार्य जी जैसे ही इसको मूर्ख और जाहिल बताते हैं, उसी के जस्ट बात जो है कि कोर्ट में जाने का बात भी कर रहे हैं rambhadracharya ji. खैर, इसकी असलियत क्या है ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन abhinav arora जो FIR किया है वो rambhadracharya जी पर नहीं बल्कि उन यूट्यूबरों पर किया है जो आजकल इसे ट्रोल कर रहे हैं, एक्सपोज कर रहे हैं। भैया ये तो आफत आ गई भैया, ऐसे पाखंडियों को एक्सपोज करना भी अपराध माना जाएगा क्या? आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।